हेलो फ्रेंड्स, मैं anamika, cook with anamika में आपका स्वागत है। आज मैं मेरी mummy की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो है लिट्टी और चोखे की। तो आइए देखते हैं मेरी mummy इसे कैसे बनाती हैं। सबसे पहले mummy ने यहाँ पे गेहूँ का आटा लिया है, इसे गूँथ लिया है। बिल्कुल ना ज़्यादा सॉफ्ट करना है ना टाइट करना है, मीडियम डो इसे तैयार की है। यहाँ पे mummy ने दो बैंगन लिया था, दो टमाटर और एक लहसुन की कली। इसे हल्का सा सरसों का तेल लगाकर और इसे गैस पे अच्छे से भून ली थी। यहाँ पे पाँच से छः आलू को बॉईल कर लिए थे और इसे भी छील छील के रख ले लिए हैं। यहाँ पे गूथे हुए आटे से छोटे छोटे से गोले, आप जिस साइज़ के भी लिट्टी बनाएं आप ले सकते हैं, बस नॉर्मल इसे गोल गोल कर लेना है। देखिए बिल्कुल ऐसे ही इसे गोल गोल कर लेना है। आप जिस भी शेप में चाहे बना सकते हैं, वैसे ये गोल ही बनते हैं। देखिए मेरे बाकी के सारे लिट्टी बन के तैयार हैं। यहाँ mummy ने कुछ कांडा लिया है। आप के वहाँ इसे क्या बोला जाता है मुझे नहीं पता, मेरे वहाँ इसे कांडा बोला जाता है। आप इसे जला लें और इसके ऊपर ये सारी लिट्टियाँ जो तैयार करके रखा गया है इसके ऊपर एक एक करके रख दें। आप इसे चाहें तो तंदूर में भी सेक सकते हैं, लेकिन इस पे ज़्यादा टेस्टी बनता है। इसे बहुत ही अच्छे से दोनों साइड से हमें सेक लेना है अलट पलट के। बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगते हैं इस पर के litti chokha. आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए कितने अच्छे से हमारे लिट्टी सिक के तैयार हो रहे हैं। आप भी इसे ऐसे ही बिल्कुल तैयार करें। अब हम चोखे की तैयारी करते हैं। यहाँ मैंने छः सात आलू लिए हैं बॉईल किए हुए। इसमें ये दो टमाटर और दो बैंगन को भी हम इसमें डाल देंगे। और इसमें भुने हुए लहसुन को मैंने बारीक काट लिया और इसमें डाल देंगे। अब यहाँ पे मैंने बारीक हरी मिर्ची ली है, इसे भी डाल देंगे। अब इसमें बारीक कटे हुए धनिया भी हम ऐड कर देंगे थोड़े से। स्वाद अनुसार नमक भी हम इसमें डाल देंगे। दो बड़े चम्मच इसमें हम सरसों के तेल भी ऐड करेंगे।
और अब इसे अच्छे से हम हाथों से मिक्स कर लेंगे। chokha बनके हमारा रेडी है। लिट्टी भी हमारे बहुत ही अच्छे से सीख गए हैं। अब हम इसे अच्छे से एक बार और पलट देंगे और इसे एक कपड़े में हम निकाल देंगे। एक एक करके हम इसे निकाल लेंगे ताकि इसमें जितने भी डर्ट पार्टिकल हों निकल जाएं। कपड़े को हम दोनों साइड से अच्छे से पकड़ लेंगे और इसे अच्छे से हम हिला हिला के इसके सारे डर्ट पार्टिकल निकालेंगे। आप देख सकते हैं लिट्टी हमारा बनके बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। इसके ऊपर अब हम दो बड़े चम्मच घी डालेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो लिट्टी को बिना घी के भी खा सकते हैं, लेकिन घी लगा के इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। और घी को बहुत ही अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितना यमी लिट्टी और chokha बनके हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। अब मैं यहाँ सर्विंग प्लेट में chokha और लिट्टी दोनों को निकाल लेती हूँ। देख सकते हैं आप कितना दिखने में कितना यमी लग रहा है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करें और एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। litti chokha तो सबको ही पसंद आती है, एक बार आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। Thank you.